sonali phogat के निधन को लेकर भांजे के बाद अब भाई ने भी कई बड़े बड़े खुलासे किए हैं। भाई ने जिस तरीके से बताया है कि कैसे सोनाली के साथ पिछले कई सालों से गलत हो रहा था और वो वापस आकर गोवा से इन सारी चीज़ों के बारे में परिवार को बताने वाली थी और इसीलिए उन्हें लगता है कि ये सब कुछ sudhir sangwan ने ही किया है। भाई ने बताया, मैं बात कर रही हूँ रिंकू की, रिंकू ढाका ने बताया कि मौत के कुछ समय पहले ही sonali phogat ने फोन के जरिए अपनी माँ, बहन और एक अन्य रिश्तेदार से बात की थी, जिस दौरान वो काफ़ी परेशान थी। रिंकू का दावा है कि इस दौरान सोनाली ने अपने दो सहयोगी के खिलाफ शिकायत की थी और ये दो सहयोगी है सुधीर और सुखविंदर सांगवान। रिंकू का दावा है कि हरियाणा में sonali phogat के फार्म हाउस से सी सी टी वी कैमरे, लैपटॉप और कई इंपॉर्टेंट चीजें उनकी मौत के बाद से गायब है। फिलहाल इसकी शिकायत रिंकू ने गोवा के अंजुना पुलिस में करने की कोशिश की, लेकिन उनका कहना है कि पुलिस ने दो व्यक्तियों के खिलाफ एफ I R दर्ज करने से इनकार कर दिया है। वहीं परिवार चाहता है कि एम्स से पोस्टमार्टम कराया जाए। जाहिर सी बात है गोवा में है परिवार और अगर गोवा पुलिस उनकी एफ I R नहीं ले रही है तो इस बात को लेकर परिवार चिंता में है कि क्या पोस्टमार्टम रिजल्ट जो है पोस्टमार्टम वो फेयर हो पाएगा या नहीं हो पाएगा, और इसीलिए परिवार चाहता है कि एम्स में जो है पोस्टमार्टम कराया जाए। फिलहाल sonali phogat का शव जो है वो गोवा मेडिकल कॉलेज में रखा गया है। वहीं गोवा के मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत का कहना है कि इस मामले को गंभीरता से वो ले रहे हैं, इसकी जांच डी जी पी के देखरेख में होगी और वहीं डॉक्टरों का कहना है कि यह हार्ट अटैक का मामला है। तो भांजे ने सबसे पहले जो है इस बात पर शक व्यक्त किया था। उनका ये कहना था कि बिल्कुल गलत है, हार्ट अटैक से नहीं हो सकती, sonali phogat एकदम फिट फिट थी। और अब जो है उनके भाई ने भी कई सनसनीखेज खुलासे कर दिए हैं।